मैं दुनिया भुला दूंगा चाहत।
मैं दुनिया भुला दूंगा तेरी चाहत में। ये उन नादान लोगों के लिए है जो अभी दुनिया को देखे नहीं और जो देख लिए हैं ना, वो इसको नहीं कहते हैं। वो इसको कहते हैं कि छोड़ दे सारी दुनिया किसी के लिए, ये मुनासिब नहीं है आदमी के लिए। छोड़ दे सारी दुनिया किसी के लिए, ये मुनासिब नहीं है आदमी के लिए। और आगे, प्यार सब कुछ नहीं है आदमी के लिए, है ना। थोड़ा लेट हो गया ना, इसे आप पढ़ सकते हैं। जब आप समझदार हो जाएंगे ना, तब आप समझेंगे ये दुनिया क्या है। बाकी दुनिया के बारे में बाद में बात करेंगे, पहले अपने बारे में बात करते हैं कि हम लोग करने क्या आए हैं। साथियों, क्लास सिक्स का एनसीईआरटी मैथमेटिक्स चलेगा ना, आज पढ़ेंगे क्या? Common Factor और कॉमन मल्टीपल। अगर आप एप्लीकेशन वाले स्टूडेंट हैं तो आपका इस समय कोर्स अपडेट चल रहा है, और अगर आप इसे यूट्यूब पर देख रहे हैं तो भैया यूट्यूब वालों के लिए ये आ, एक टॉपिक है। आज की इस वीडियो में आप ये टॉपिक पूरा कवर कर लेंगे, अच्छे से पढ़ लेंगे, ये वीडियो जब तक खत्म होगा, इसलिए पूरा एंड तक देखिएगा, ये टॉपिक आपका कंप्लीट हो जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चाहे आप डीएलएड बीटीसी के स्टूडेंट हैं, बीएड के स्टूडेंट हैं, सीटेट सुपर टेट वाले हैं, ssc वाले हैं, नीट जेई वाले हैं, सबके लिए ये बेसिक बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, क्या है भैया? सार्व गुणनखंड। हिंदी में सार्व गुणनखंड बोलते हैं, इंग्लिश में इसको Common Factor कहा जाता है। पहले मोटा मोटा यहाँ दिखा देंगे, उसके बाद हम इसको एग्जाम्पल से मतलब आपको अच्छे से क्लियर करेंगे। तो वैसे आपको दिख रहा है यहाँ पर, अच्छा ही दिख रहा होगा, है ना। मेरी शक्ल बड़े थोड़ी गड़बड़ दिख रही हो, चलो कोई बात नहीं। आ, <clears throat> क्या कह रहा है? कह रहा है कि संख्याओं के गुणनखंड इनको बताइए और लिखिए। यहाँ पर देखना जरूरी है स्टेटस। कुछ संख्याओं के युग्मों के गुणनखंडों को देखिए, यहाँ पर दिया गया है। जैसा कि मैंने फोर और ट्वेल्व के गुणनखंड यहाँ पर दिखाए हैं। हमारी कोशिश है कम समय में आपको ज़्यादा कंटेंट मिले। अगर हम ये सारी कहानी आपके सामने लिखेंगे तो टाइम बहुत ज़्यादा लग जाएगा, आपको कम मिलेगा। हम चाहते हैं आपको ज़्यादा मिले, है ना। तो साथियों फोर के जो फैक्टर हैं वो वन, टू और फोर। देखो फैक्टर क्या होता है आप जानते हो, पहले पढ़ा चुका हूं, नहीं जानते हो तो बता दो, मैं वो भी बता देता हूं मोटा मोटा। देखो भैया, कोई भी संख्या जिन जिन संख्याओं से पूर्णतः विभाज्य हो जाती है, कंप्लीटली डिवाइड हो जाती है, जीरो शेषफल आता है, वो उस संख्या का क्या होता है? फैक्टर होता है, यानी गुणनखंड होता है। यहां पर सिर्फ फैक्टर की बात हो रही, not common factor, only factor, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए मैंने वन से अगर भाग दिया फोर को तो जीरो आएगा शेषफल। भाग करके देख लो, भाग करना आपको आता है। अगर दो से भाग करेंगे फोर में तब जीरो शेषफल आएगा। अगर तीन से फोर को भाग करेंगे चार को तो जीरो नहीं आएगा, इसलिए मैंने यहां तीन नहीं लिखा है।
चार से करेंगे तब भी जीरो आएगा। इसी तरह से अगर हम बारह में एक से भाग करेंगे, या दो से, या तीन से, या चार से, या छह से, या बारह से, तो हर दशा में जीरो शेषफल आएगा। लेकिन अगर इस बारह में हम पांच से भाग करेंगे तो बाबू जीरो नहीं आएगा। बारह में पांच से भाग करके देख लो, जीरो नहीं आएगा। इसलिए मैंने यहाँ पर क्या किया है कि उसको नहीं लिखा है। देख लो, तुमको दिखाई देता हूं, नहीं विश्वास है, ये लो, ये पांच दूना दस घटाने पर आ गया क्या दो। शेषफल नहीं आना चाहिए, मेरा ये कहना था, ठीक है। तो इतनी बात आप समझ गए। तो यानी हमने यहां पर वो संख्याएं लिखा है जिनको भाग करने पर इनसे ये जीरो आ जाए। इतनी बात हो गई क्लियर। अब Common Factor बात करना है, यानी सार्व गुणनखंड। तो कॉमन हम तभी ले सकते हैं, कंपेयर तभी कर सकते हैं, तुलना तभी कर सकते हैं जब कोई एक और हो, है ना, तभी तो कंपेयर कर सकते हैं। जिंदगी का यही सबसे बड़ा दुख है, हम लोग क्या करते हैं, दूसरे से अपनी कंपेयर करते हैं। भाई फलनवा, अक्सर होता नहीं माँ बाप, देखो शर्मा जी का लड़का अस्सी परसेंट पाया है, तो गधा साला पढ़ता नहीं है, पचास परसेंट पाया है। अब हो सकता है कि वो अस्सी परसेंट पाया, उसकी सिचुएशन कुछ अलग रही हो, हो सकता है उसका उसमें इंटरेस्ट ज़्यादा रहा हो, आपका लड़का बहुत बड़ा कुछ आविष्कार करने वाला हो, किसी दूसरे क्षेत्र में इंटरेस्टेड हो, लेकिन अब उनको क्या लगी है, शर्मा जी का पाया है तो तुम काहे नहीं पाया, कंपेयर कर रहे हैं। हा? अगर आप मछली की तुलना सर हाथी से करेंगे ना तो कभी पॉसिबल नहीं है। दोनों अपने अपने क्षेत्र में माहिर हैं। मछली जल की रानी है, पानी में अपने करतब दिखा सकती है और हाथी जमीन पर। लेकिन अगर दोनों की कंपेयर करोगे तो कभी संभव नहीं है। तो इसलिए कभी भी किसी की कंपेयर आपस में ना करें, अपनी किसी और से ना किसी और की किसी और से। हर कोई अपने में स्पेशल है, आप भी एक स्पेशल है, है ना, समझ रहे हो। मछली की तुलना, दूसरा एग्जाम्पल बंदर से ले लो। अगर मछली की तुलना बंदर से करोगे तब भी कभी दोनों दुखी ही रहेंगे, और बंदर अपने क्षेत्र में एक्सपर्ट है, मछली अपने क्षेत्र में। तो ऐसे समझ लो इंसानों में भी ऐसा ही है, कोई बंदा मछली है, कोई बंदर है। चलिए आगे बढ़े। तो यहां लेकिन हमें तुलना करनी पड़ेगी, ये ना मछली है ना बंदर है, ये नंबर है, संख्या है, इसको हमें पढ़ना है, ठीक है। तो सार्व गुणनखंड Common Factor हम कॉमन तभी ले सकते हैं जब एक से अधिक हो। तो हमने क्या किया, दो ले लिया, ठीक है भैया, दो नंबर ले लिए, फोर और ट्वेल्व, इनके हमने कर लिए क्या, अलग अलग फैक्टर कर लिए। अब आओ चलो आपको दिखाते हैं फोर के और ट्वेल्व के फैक्टर ये हो गए। अब एक मिनट यहाँ पे देखो कि कॉमन क्या है। अगर आप देखो कोई ऐसा नंबर जो दोनों में कॉमन हो, तो भैया मेरे बाबू देखो वन क्या है, इसमें भी है वन, इसमें भी है, टू इसमें भी है, टू इसमें भी है, फोर इसमें भी है, फोर इसमें भी है। क्या और कोई नंबर है जो दोनों में कॉमन है? नहीं है ना। तो हम कह सकते हैं कि इन फोर और ट्वेल्व दोनों के जो Common Factor हैं, जिन्हें उभयनिष्ठ बोलते हैं हिंदी में, ठीक है, या सार्व गुणनखंड बोलते हैं, इंग्लिश में Common Factor बोलते हैं, वो क्या क्या होंगे, वन टू और फोर होंगे, ठीक है। ये मतलब डाउट क्लियर। बारह और चार के Common Factor सार्व गुणनखंड जो है बबुआ भैया वन टू फोर होंगे, ठीक है, कोई डाउट नहीं। चलो अगला क्वेश्चन आ गया आपके लिए। कह रहा है इसमें बताओ तो जाने, उसमें तो बता लिया बड़का चौधरी बनत रहा। चला तो भैया फोर के जो Common Factor हैं वो बाद में देखेंगे, पहले हम फोर का फैक्टर देखेंगे। तो फोर का फैक्टर क्या होगा, वन टू और फोर। ये बताओ अगर तीन से भाग करेंगे चार को तो शेषफल आ जाएगा, है ना, ये इसका पूर्णता विभाजित नहीं कर पाएगा, ये फैक्टर नहीं है। बाकी कोई मतलब नहीं। एक चीज और विशेषता जान लीजिए, किसी भी संख्या का जो फैक्टर है वो उससे छोटा हो सकता है, ठीक है, लेकिन मल्टीपल यानी गुणज उससे छोटा कभी नहीं होता है, संख्या से छोटा नहीं होता है। अभी आगे बात करेंगे, आइए फिफ्टीन, फिफ्टीन के क्या क्या होंगे भैया, इनके वन तो होंगे ही, वन सबके रहते हैं, थ्री फाइव और फिफ्टीन, बाकी और कोई नहीं। हाँ एक चीज और, जो फैक्टर होता ना बाबू, फैक्टर कभी भी उस संख्या से बड़ा नहीं होता है। जैसे चार का फैक्टर है तो चार का फैक्टर कभी चार से बड़ा नहीं होगा, ये विशेष याद रखिएगा। यानी गुणनखंड में कभी भी किसी संख्या का गुणनखंड उस संख्या से बड़ा नहीं होगा, लिख के रख लीजिए। और मल्टीपल यानी गुणज में कभी भी किसी भी संख्या का गुणज उस संख्या से छोटा नहीं होगा कभी, उसके बराबर हो सकता है, उससे बड़ा हो सकता है, उसका दोगुना हो सकता है, लेकिन छोटा नहीं होगा। जैसे किसी का बाप की उम्र उसके बेटे से छोटी नहीं हो सकती। क्या समझा? सही समझा ना? सिस्टम से देखे तो कलयुग में तो कुछ भी पॉसिबल है, वो अलग बात है। चलो तो ये हो गया। इसमें अब देखो Common Factor लेना है भैया, Common Factor ये वन इसमें भी है, इसमें भी है, आ, टू, अच्छा अच्छा टू तो है ही नहीं हम हो, और कोनो नहीं है को, तो हम कह सकते हैं इसमें जो Common Factor होगा सी एफ या सार्व गुणनखंड वो सिर्फ वन होगा। कोई डाउट किसी को नहीं ना? आगे बढ़े। कमेंट सबका देख रहा हूं मैं, किसी का कमेंट नहीं पढ़ूंगा, सिर्फ हमारा उद्देश्य पढ़ाना है। नंबर नीचे स्क्रीन पे चल रहे हैं, उन पे कांटेक्ट करिए, कोई आपकी कंफ्यूजन है। आइए, अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो ये डेमो है आपका, ये डेमो है कि आप एप्लीकेशन में कैसे सीखेंगे उसके लिए। अगर आप एप्लीकेशन में है तो फिर आपकी ये रेगुलर क्लास है। चलिए छः बारह व अठारह के सार्व गुणनखंड बताइए, यानी Common Factor बताइए। तो इसमें ऑप्शन है, फटाफट मुझे बताओ। चलो तीन नंबर है ना, अगर तीन का बी सही है तो आप तीन बी बोलो, अगर तीन का डी सही है तो भैया तीन का डी बताइए, जवाब दीजिए फटाफट।
सबसे पहला जवाब श्वेता सिंह, वेरी गुड, मंगल चौहान और मुकेश यादव, वेरी गुड। चलो तो इसमें जो करेक्ट आंसर है मेरे भाई मेरे बाबू वो कौन सा जानते हो? मुझे भी नहीं पता कौन है। चलो हम लोग सीखते हैं, आइए। नहीं बता ही देता हूं, नहीं कहोगे नहीं पता है। देखो जो इन तीनों संख्याओं को पूर्णतः विभाजित करे और उनमें जितनी भी फैक्टर हैं वो सब इनको करें, तो भैया हो वन टू तो ठीक है, थ्री भी ठीक है और सिक्स ठीक है, बस। तो ये डी वाला सही है। कौन सा सही है? डी वाला सही है, डी वाला ऑप्शन करेक्ट। ठीक है, आइए देखिए कैसे। देखो छह के फैक्टर करोगे तो वन टू थ्री और सिक्स, वहीं अगर ट्वेल्व के करोगे मेरे भाई तो one two three four six और ट्वेल्व, वहीं अगर एटीन के करोगे तो वन टू थ्री सिक्स और एटीन। अब इसमें देखो Common Factor निकालना ना बाबू, क्या निकालना भैया? Common factor. मुझे लग रहा है थोड़ा सा ये लोचा हो रहा है, का है में लोचा मतलब नहीं जानते हो का तू? जान ले बारू का रहा। देखो लोचा का मतलब ये थोड़ा सा गोचा हो रहा है। चलो अब पूरा दिखा था फैला रहे, ठीक है। तो कॉमन देखो भैया वन कॉमन है इसमें भी, इसमें भी, इसमें भी, टू भी कॉमन है, थ्री भी कॉमन है। बस बस रुक जाओ, थम जाओ, नहीं काय को थम जाए। अब एक और कॉमन है, सिक्स भी कॉमन है। तो हम कह सकते हैं कि इन तीनों में जो Common Factor है मेरे भाई वो क्या क्या है? वन है, एक टू है, एक थ्री है, एक सिक्स है। तो मैंने ये देखो लगा दिया ना, तीन एक चार, चार गिनती थी, चारों हो गई, यहाँ पे चारों थी ना, वन टू थ्री सिक्स, तो ये हो गया क्लियर। अगला देखो, ये दिख रहा है ना पूरा क्लियर। क्या कह रहा है? कह रहा है इसमें Common Factor बताओ, जल्दी से जवाब दीजिए, फोर ए फोर बी या फोर सी, क्या सही होगा भैया बताओ। चलो फटाफट, चलो मेरे बाबू, चलो चलो मेरे शेरों, चलो। वेरी गुड, सबसे सही जवाब और सबसे पहला आंसर है अंकिता का। वेरी गुड। आप कहोगे लड़कियों का नाम का है पहले बोलते हो, लड़कियां पढ़ती हैं और तुम जुगाड़ करने आते हो, तो मैं क्या करूं? चलो करो जुगाड़। नाइन और ट्वेल्व और सिक्सटीन, एक ऐसा इसमें से जोड़ा जो सबको कंप्लीटली डिवाइड करे। देखो भैया ये विषम संख्या है, ये सम है, ये भी सम है। अगर सम विषम संख्याएं आपस में है तो अक्सर ऐसा ही होता है कि इनके आपस में कोई Common Factor नहीं होते हैं, ये अलग अलग समुदाय के लोग हो गए भैया, ठीक है, जैसे आजकल के कट्टर जमाने में देख रहे हो वैसे ही। तो अगर तीन से देखें तो ये ये निपट जाएंगे, ये नहीं कटेगा। दो से देखेंगे तो ये ये कटेंगे, ये नहीं कटेगा। और मतलब कभी इनकी आपस में नहीं बैठेगी, बिल्कुल हमारे गांव के जैसे है। हमारे गांव में आज के दस साल से सड़क बन रही खड़ंजा। आपको बता दें, ये बड़ा आश्चर्य की बात है, हमारे गांव में कोई प्रकार की सड़क नहीं है, एक अभी कहीं सड़क नहीं, कुल मिट्टी है, कहीं ईंट, ईंट का खड़ंजा भी नहीं है, ठीक है। आज दो हज़ार बाईस तेईस की बात कर रहे हैं, 2023 में भी हमारा गांव है केवटली, उत्तर प्रदेश, केवटली हमारा एक मोहल्ला डड़वा, ठीक है, थोड़ी प्राइवेट बातें बता रहे हैं। और वहाँ पर कोई सड़क वड़क नहीं है, क्यों? बिल्कुल ऐसे ही, ऐसे पता है क्या, मतभेद। कभी लोगों की बैठती नहीं कि हाँ यहाँ बननी चाहिए। चार लोग कहेंगे बनेगी, कहेंगे हैं हमारे अंगना में की जाए, कैसे जाए, मतलब समझ रहे हो, अंगना में की मतलब समझ रहे हो, मतलब बहुत सारी जगह है। एक मैं कभी गाँव गया हूँ, आप लोग हमारा ब्लॉग देखे होंगे PVR Study ब्लॉग पे, तो बहुत सारी जगह है, इतने फैल फैल दुआर है सबके ना दरवाजे पे सामने कि चाहे बीस बीस ट्रक खड़ी हो जाए, इतना लंबा लंबा जगह है। लेकिन उसमें हाइमस जिसे बोलते हैं एक वो चीज़ है, ऐसा नहीं कि सकेत है जगह नहीं, बहुत जगह है। इसीलिए तो यहाँ पर बिल्कुल जैसे सिस्टम है ना, अगर ये दो से कट रहा है, ये कट रहा है तो ये नहीं कटेगा, भैया ये तीन से कट रहा है, ये भी कट रहा है तो ये नहीं कटेगा। बिल्कुल वैसे मोहन तैयार है, रोहन तैयार है, सोहना विरुद्ध है, अब कोनो खान मना लिए, सोहन तैयार है, पंकज तैयार है, तो रवि खाता है ऐसा नहीं हुए, तो बिल्कुल ऐसे ही है, ठीक है। तो इनमें जो Common Factor है वो क्या है, वन है। सभी को समझ में आया, कोई दिक्कत नहीं किसी को? कोई और गिनती हो सकती है क्या, जरा सोच लो एक बार। चलो हमारे समझ से अभी तो कोई और गिनती नहीं हो सकती है, आ, बाकी देखा जाएगा जो भी होगा। चलें आगे बढ़े। हम्म चलो तो इसको मिटा दें, इनकी मतलब आपस में नहीं बैठ रही, बस यही सिंपल सी बात है। इसको देखो क्या कह रहा है, कह रहा है कि इसमें भैया सी एफ बताओ Common Factor. ये आपके लिए होमवर्क है, थोड़ा बड़ा है लेकिन इसको आप कर लेना और मुझे बता देना करके चुप्पे से कि हम कर लिए हैं, ठीक है। बस आपको पहाड़ा आना चाहिए, नहीं आता तो मुझे बता देना और इसका मुझे करके बता देना। इनका Common Factor क्या होगा बताना। अब बात करते हैं सार्व गुणज या कॉमन मल्टीपल की। बाबू क्लास को एंड तक देखना अगर सीखना है। मैंने कहा कि आज ये दोनों टॉपिक बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगे, जिंदगी में कभी भूलोगे नहीं। यूट्यूब पर रील ऐसे ऐसे स्क्रॉल करते हो, तीन तीन घंटा बीत जाता है, तब तुम टाइम नहीं देखते हो, तब टाइम नहीं देखोगे कितना बीत रहा है। नहीं, अभी तुम्हारी नानी मर रही, कहोगे इतना देर होगा, इतने पढ़े, और मुझे तुम कच्चा बादाम पक्का बादाम ऐसे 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 देखोगे तो ओमे का मिलता है, ओमे कुछ मिलता है, तब टाइम नहीं देखोगे एक बार। अरे तुम ही नहीं, हम भी नहीं देखते टाइम, कभी कभी मेरा भी एक आध दो घंटा चला जाता है। अरे हम भी इंसान ही हैं, लेकिन हाँ अनुभव के आधार पर बता रहे हैं कि इसमें कुछ पढ़ोगे तो कुछ सीखने को मिलेगा, वहां पे बाबा जी का थुल्लू मिलता है, कुछ मिलता उलता नहीं है। चलो तो ये क्या है, सार्व गुणज क्या है? ये बिल्कुल उसका अपोजिट है। किसी संख्या के पहाड़ा यानी टेबल को गुणज कहा जा सकता है। इसको ऐसे समझो, अगर वो मामा थे तो मौसियां हैं, बस ऐसे समझ लो तुम देसी भाषा में, ठीक है, जो भी पढ़े थे उनको बोल रहे हैं। किसी संख्या के पहाड़ा यानी टेबल को गुणज यानी मल्टीपल कहा जा सकता है, आ, लेकिन ध्यान रहे ये सिर्फ 10 तक ही सीमित नहीं होता है। जैसा कि 3 के पहाड़े में तीन गुणे दस बराबर तीस होता है, तो इसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है कि 30 जो है संख्या का यानी 3 का सबसे बड़ा गुणज है। सबसे बड़ा गुणज अनलिमिटेड होता है, इसकी कोई लिमिट नहीं होती। कोई कह नहीं सकता कि किसी भी संख्या का सबसे बड़ा गुणज क्या है, उसकी कोई पता आता नहीं है। किसी भी संख्या से गुणा करोगे गुणा हो जाएगा, ठीक है। मल्टीपल यानी गुणज, ये क्या है भैया, कौन से जानवर का नाम है, देखो समझो। आ, दो बराबर दो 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 दो, देखो मैंने पहाड़ा कहा ना, तो दो का पहाड़ा पढ़ो, दो दूना चार दूना आठ, ऐसे ऐसे करते जाओ, फिर सात का, फिर पंद्रह का मैंने ऐसे लिखा। अब ये सभी क्या हैं, गुणज है बाबू, क्या है, गुणज है, ठीक है, ये क्या है, गुणज है। लेकिन यहां पर एक इंपॉर्टेंट बात है, किसी संख्या का गुणज कभी भी उस संख्या से छोटा नहीं होता है। किसी भी संख्या का जो गुणज है यानी मल्टीपल कभी भी उस संख्या से छोटा नहीं होता है। वास्तव में ऐसा काहे को होता चाचा, जानते हो? देखो बता देता हूं काहे को ऐसा होता है। रुको रुको रुको, ए आगे बढ़ जा रे दादा, रुक जा ना, रुको। ऐसा काहे को होता है बता रहा हूं। एक्चुअली जो गुणज निकालते हैं ना भैया, वो ऐसे निकालते हैं, जैसे हमें नौ का गुणज निकालना है तो हम नौ को एक से गुणा करते हैं। पहले एक से काहे करेंगे, काहे एक से काहे करेंगे? अगर तुम जीरो से करोगे तो जीरो हो जाएगा, हाँ, तो कहोगे ये का गुणज है, नौ का गुणज है। हम्म, एक से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। इसके बारे में कोई सवाल होगा तो बताना। एक से गुणा करेंगे तो नौ कम नौ, अगर दो से करेंगे तो अठारह, तीन से करेंगे तो ये गुणज ऐसे निकालते हैं सत्ताईस। तो भैया हो यहाँ पर कहीं भी नौ से छोटा हुआ कोई गिनती होगी नहीं ना, तो किसी भी संख्या का गुणज उससे छोटा नहीं हो सकता। जीरो को आप नहीं कह सकते हो कि इसका गुणज है, ठीक है। फिर वैसे तो जीरो सब में हो जाता है। हम्म, तो क्या हुआ, ये यहां से यह स्पष्ट हुआ कि जो इसका गुणज है हमेशा इससे बड़ा ही होता जाएगा, धीरे धीरे कम नहीं होगा, ठीक है। आगे बढ़े, कोई दिक्कत नहीं। तो हम लोग गुणज पढ़ रहे थे, चलिए इतना हो गया क्लियर। आइए कॉमन मल्टीपल या सार्व गुणज देखते हैं। देखिए मगर प्यार से, क्लास ही देखिए, मुझे नहीं। चलो चार के जो फैक्टर है मैंने लिख लिया है, सॉरी फैक्टर नहीं मल्टीपल। चार दूना आठ, चार तिया बारह, चार तिया बारह, चार चौक सोलह, चार पंचे बीस, चार छह चौबीस। वैसे मैंने आठ का लिख लिया, आठ दूना सोलह, आठ त्रिक चौबीस, आठ चौक बत्तीस, आठ चालीस, आठ छह अड़तालीस, हाँ आठ चौक बत्तीस, आठ पंच चालीस, ठीक है। अब इसमें जो कॉमन है उनको घेर लो भैया। देखो आठ इसमें भी है, इसमें भी है, बारह नहीं है बाबू, चौबीस इसमें भी है, चौबीस इसमें भी है, और कोनो है बारह है नहीं है ना, नहीं है, इतने में सिर्फ दो है। तो हम कह सकते हैं कि इनका जो मल्टीपल है, कॉमन मल्टीपल है या सार्व गुणज है, वो किसका, चार व आठ का, चार व आठ का जो सबसे छोटा, अगर हम बात करें कि चार व आठ का छोटे से छोटा सार्व गुणज या कॉमन मल्टीपल है तो वो आठ है बाबू। क्या है, आठ है, ठीक है। और इस पूरे क्वेश्चन में अगर आप देखें तो दो नंबर है, कौन है, आठ है और चौबीस है, ठीक है। अगर इस पूरे क्वेश्चन की बात करें तो आठ और चौबीस है। बात समझ में आई ना, यानी दोनों में होना चाहिए, दोनों के टेबल में शामिल।
बात पक्की, आगे बढ़े, चलो। नौ अठारह में सार्व गुणज बताइए, चलिए फटाफट बताइए। सार्व गुणज का मतलब कॉमन मल्टीपल, जवाब दीजिए। आंसर दिखात बना भैया, ए बी सी डी दिखात बना चाचा, चलो बताओ। हम्म क्या होगा? लोग करिए कह देना, एकदम एकदम करिया, हमसे भी ज्यादा। अब बताओ क्या होगा, चलो फटाफट, डन। ठीक है भैया बाबू, बहुत अच्छा, वेरी गुड। सबसे पहला आंसर है रोहित कुमार अग्रहरी। चलो भैया, लड़कों की नाक तो बचाया तुमने कटने से। नौ और बारह में सार्व गुणज, नौ चौक छत्तीस, मुझे तो लग रहा है छत्तीस है होगा, देख लेते हैं, देख लेते हैं, क्लियर हो जाए। नौ, नौ दूना अठारह, नौ त्रिक सत्ताईस, नौ चौक छत्तीस, बारह शुरू करोगे, बारह एक कम बारह, चौबीस, बारह तेईस छत्तीस, बारह चौक अड़तालीस। तो भैया सबसे छोटा से छोटा अगर हम इसमें गुणज की बात करें जो इसमें ऑप्शन में दिए गए हैं, तो बाबू मेरे भैया मेरे वो क्या है, छत्तीस ही है। क्या है, छत्तीस है। बात पक्की, कोई दिक्कत नहीं किसी को। चलो तो नौ और बारह के सार्व गुणज यानी कॉमन मल्टीपल अगर हम बात करें इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग तो थर्टी सिक्स। इसमें बताओ चार व पच्चीस में कॉमन मल्टीपल बताओ, क्या है सर मारे हो, बहुत मोटकी पेन से लिखा गया था ये, बताओ क्या होगा। बिल्कुल इसमें आप लोग कोशिश करोगे और कोशिश करके मुझे बताओगे, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो मैं बता ही देता हूं काहे को। लो चार और पच्चीस, भैया इनके पहाड़ा पढ़ो, चार दूना आठ, चार तीन बारह, ऐसे ऐसे करते जाओ तो एक नंबर आएगा सौ, और इसमें भी एक नंबर आता है सौ। उसके नीचे जितनी भी गिनती आएंगी ना, इसमें कहीं भी मुझे लगता है पच्चीस दूना पचास, पचास भी कभी चार से, इनका कोई रिलेशन है नहीं कि किसी भी संख्या का गुणा करो तो पचास आ जाए। कोई संख्या है जिसका चार में गुणा करने पर पचास होता हो? बताओ, कोई संख्या है जिसका चार में गुणा करने पर पचास होता है? हमारे समझ से नहीं होता है। फिर पचहत्तर होता है अगला, पच्चीस तीन पचहत्तर। कोई संख्या है जिसका चार गुना करने पर पचहत्तर हो जाए, सेवेंटी फाइव नहीं होता है, लेकिन सौ होता है। तो मुझे जहां तक लग रहा है इसका जो करेक्ट आंसर है वो ये वाला है, है ना बाबू? तो इनमें कॉमन मल्टीपल यही होंगे। बाकी अगर किसी के मन में कुछ है तो बताओ, कहीं हमसे कोई भूल चूक हो रही, त्रुटि हो रही तो उसको बताओ। हमारी कोशिश सौ परसेंट आपको सही बताने की होती है। कभी कभी छोटी मोटी मानवीय त्रुटि हो जाती कहीं कहीं, तो उसे हमें जरूर सूचित करें। हम आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह नीचे दिखाते हैं स्क्रीन पर, देखिए। बीस व अट्ठाईस में कॉमन मल्टीपल, चल भैया बताओ इसमें क्या बताना बाबू, कॉमन मल्टीपल। ये आपके लिए होमवर्क रहेगा क्योंकि ये कठिन है, आप इसको करके बताओ।
ए भैया कठिन का नाम लेते हैं ना, सुल गए ना एकदम से, देखा ऐसा नहीं है कठिन नहीं कहूँ, लाट नहीं भवा। बीस का करोगे तो क्या होगा, बीस से कम बीस, बीस दूना चालीस, हाँ बीस दूना चालीस, बीस तीन साठ, और ए भाई याद है ना बीस चौका अस्सी, बीस पंचे सौ, और बीस छक्का एक सौ बीस, बीस सत्ते एक सौ चालीस, बस करो, नहीं काहे बस करी। अट्ठाईस कैसे ले लो, अट्ठाईस से कम अट्ठाईस, अट्ठाईस दूना छप्पन, अट्ठाईस यहाँ तीन अट्ठे चौबीस, तीन दूना छः दो आठ, सही है ना, आठ त्रिक चौबीस, तीन दूना छः दो आठ, और फिर चार बार चार अठे बत्तीस, चार दूना आठ तीन ग्यारह, पांच बार पांच अठे चालीस, हाँ फिर चार पाँच दूना दस चार चौदह। देखो इसमें भी मिल गया ना, मिल गया ना बाबू, जिनकी थी हमें तलाश वो मिल गए। ये लो भैया, तो इनमें जो कॉमन मल्टीपल है वो वन जी वन फोर जीरो। बात पक्की, किसी को कोई तकलीफ नहीं। चलो बाबू अगला बताओ, निम्न संख्याओं में सार्व गुणज बताइए। ये आप सभी के लिए होमवर्क है, फटाफट बताइए और करिए और आगे बढ़िए। कोई तकलीफ, कोई दुख दर्द तो बता दो मुझे कि हाँ मुझे है तकलीफ, मतलब इस क्लास में, बाकी तो बहुत तकलीफ है जिंदगी में। ये होमवर्क है, इनको आप लोग करोगे, ठीक है। अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो इसका आंसर यूट्यूब पर आके वीडियो में कमेंट करेंगे, और अगर आप एप्लीकेशन में जुड़े हैं तो इसका आंसर हल करके हमारे व्हाट्सएप नंबर पर जो आपको दिया गया होगा डाउट पूछने के लिए, स्पेशली जो बच्चे ऐप में इनरोल हैं उस पर भेजेंगे, ठीक है। और अगर आप यूट्यूब पे हैं तो वीडियो में कमेंट करेंगे। ये आप लोगों के फीडबैक हैं, उम्मीद है कि दिख रहे होंगे, नहीं दिख रहे हैं, दिख रहे हैं ना। PVR study app Google Play Store से डाउनलोड कर लीजिए, जिससे कि आप आराम से घर बैठे पढ़ सकें और कोई प्रकार का टेंशन ना रहे, ठीक है। आराम से पढ़ पढ़ें घर बैठे अच्छे से, तो इसलिए इसे ज़रूर डाउनलोड करें, आज ही डाउनलोड करें। दूसरे में क्या है, ये बच्चों के फीडबैक हैं जो मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ। ये स्टूडेंट के फीडबैक हैं, उन लोगों के दर्द और तकलीफ हैं जो लोगों ने यहाँ पर बताया है। ये इस तरीके से आप जाएंगे अगर PVR study channel पर तो बहुत सारे वीडियोज आपको मिल जाएंगे जहां पर इस तरह से बच्चों ने और बच्चे वालों ने अपना अपना दुख दर्द शेयर किया है, चाहे वो मेल है, फीमेल है, हाउस वाइफ है, जॉब करते हैं, उनकी उम्र कितनी बड़ी हो गई है, कितने भी एजेड हो गए, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो हम मैथ सिखाते हैं बिल्कुल जीरो से। अगर आपने इस डेमो को देख लिया, आपको कुछ बातें समझ में आई, तो PVR Study को टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लें मेरे भैया, जिससे कि आप डेली फ्री पढ़ पाएँ। अगर मैं जल्दी जल्दी बोल रहा हूँ तो कमेंट करके बता देना, मैं धीरे धीरे बोलूँगा। हमारी कोशिश है आपका वक्त बचाने की। तो ये हो गई ना पूरी बात। छोड़ दे जो सारी दुनिया किसी के लिए, ये मुनासिब नहीं है आदमी के लिए, ये मुनासिब नहीं है आदमी के लिए। प्यार से भी जरूरी है, प्यार से भी जरूरी कई काम है, प्यार सब कुछ नहीं है आदमी के लिए।
क्योंकि लोग पागल हो रहे हैं आजकल, फरवरी महीना चल रहा है, मैं देख रहा हूँ बाकी डिप्रेशन में पड़े हैं, भाई छोड़ के चली गई, वो छोड़ दिया मुझे कम, मतलब क्या कहूँ, जाने दो गाली हो जाएगी, है ना। अरे मैं देखता हूँ ऐसे, मुझे बहुत सारे बच्चे मुझे ना, मतलब बच्चे नहीं होते वो लोग, 25-30 साल के ही होते हैं, 28 साल के होते हैं, मुझे शेयर करते हैं, सर अपना अनुभव बताओ, आप, मैं देखा हूँ कि आपके यूट्यूब पर करोड़ों दर्शक हैं, लाखों फॉलोअर हैं, बहुत मोटिवेट करते हो, बताओ कैसे करें, इसकी गलती है कि नहीं। हम कहते हैं उसकी गलती तो बिल्कुल नहीं है, गलती तो तुम्हारी है। हम्म, सही बात बोल रहे हैं एकदम बिल्कुल। आजकल इस टॉपिक पे बहुत सारे सवाल आ रहे हैं, इसलिए मैं आपको मोटिवेट कर रहा हूँ, क्योंकि मैं भी उसी दुनिया से आया हूँ, ठीक है। वो स्टार्टिंग में गाना सुनाया था ना, पता नहीं कॉपीराइट वगैरह ना लग जाए, मैं दुनिया भुला दूंगा, हाँ सब कुछ मिटा दूंगा, तेरा साथ छूटा ये वादा जो टूटा। वो नादान जब तक होते हो, दुनिया नहीं जानते तब तक होता है, दुनिया जानने के बाद कुछ नहीं, सब कुछ बेवकूफ़ी, ठीक है। अगर आम के पेड़ पर नीम का और नीम के पेड़ पर आम का फल लगने की उम्मीद करोगे तो हमेशा दिल टूटेगा। और आजकल के निब्बी निब्बा के प्यार में यही होता है, उनको लगता है कि ये बस क्या राजा हरिश्चंद्र है और उनको लगता है कि ये सीतापति गौरा पार्वती है। ऐसा कोई है नहीं आजकल इस दुनिया में, है ना। अरे एक आठ अपवाद होंगे कहीं, अलग बात है, तो तकलीफ लास्ट में होती वही। बाकी आप लोग समझदार हो, बस ये समझो कि जहां उम्मीद नहीं होती वहां दर्द की कोई गुंजाइश नहीं होती। तो इसलिए उम्मीद अपने से करिए, आगे बढ़िए, कुछ ना कुछ बड़ा करिए। इन सब लफड़ों में पड़ेंगे तो बाद में एहसास होगा कि पूरी ट्रेन, जैसे होता नहीं किसी प्लेटफॉर्म पे हम गए हैं, ट्रेन आने वाली है, ट्रेन चली गई, बाद में पता चला है हम तो छूट गए, तो वैसे ज़िंदगी भाग रही है। और एक चीज़ और लास्ट में फाइनल, जिनका दिल उल टूटा है काफ़ी रो रहे हैं बैठ के, वो ये समझ लें कि हर एक क्षण, हर एक वस्तु, हर एक इंसान, हर एक जीव जंतु इस संसार में बदल रहा है, हर क्षण। Technology changing everything, you can not sit idle. English मेरी थोड़ी टूटी फूटी है, लेकिन फिर भी आप समझ गए होंगे जो इंग्लिश वाले हैं। टेक्नोलॉजी हर समय हर चीज बदल रही है, समझ रहे हो ना। और टेक्नोलॉजी नहीं भी बदल रही फिर भी लोग बदल रहे हैं, सब कुछ बदल रहा है। अभी ये शर्ट मैंने अगर एक महीना पहले लिया था, जिस समय इसको मैं लिया था जितना अच्छा लगता था ये ना, जितना बढ़िया था उतना अब नहीं है। हाँ समझ रहे हो। ये मैंने डिजिटल बोर्ड जब लगाया था बहुत ही खुशी थी इसको लेकर के, हमेशा इसको चुमते चाटते रहते थे, लेकिन अभी उतना अच्छा नहीं है। वैसे कोई भी चीज़ अगर आप खरीद के लाते हो या कोई भी चीज़ आपको मिलता है ना, तो वो उस समय बहुत बेहतर होता है, हर समय नहीं रहता है। आप एक छोटा सा पेड़ लगाओगे, उसके जो पौधे हैं ना, पत्तियां लगाओगे तो दो चार पत्ती रहेंगी, दो साल बाद देखोगे उसमें बहुत सारी पत्तियां हो जाएंगी, आपसे बड़ा हो जाएगा वो, वो चेंज होगा, वैसे नहीं रहेगा। आपने घर में लंगाई पुताई पिटाई कराई है ना, चमक रहा दमक रहा है ना, एक साल बाद छह महीने बाद वो गंधा जाएगा, वैसे नहीं रहेगा। तो एक इंसान को आप कैसा चाहते हो कि वो किसी एक इंसानी के साथ में, उसी की बातों में, जैसे वो कहे वैसे एडजस्ट होकर के सब कुछ वैसे रहे, हर समय रहे, बीस साल तक, दस साल तक, चालीस साल तक रहे, ऐसा कैसे संभव है? ऐसा पॉसिबल है ही नहीं। कहीं ना कहीं किसी ना किसी क्षण उसके कुछ ना कुछ अपने विचार होंगे, भाव होंगे, कुछ ना कुछ वो करेगा ऐसा, फिर आपको लगेगा ये तो गड़बड़ है।
अगर आपको लग रहा है कि ऐसा चाहिए जो हम कहें जैसे कहें वैसे का वैसे हो, हाँ कहीं कहीं कैसी किसी केस में होता है कुछ लोग गड़बड़ करते हैं, वास्तव में गड़बड़ करते हैं, वैसा नहीं करना चाहिए। लेकिन अगर आप लोगों का लेवल उस हद तक है, हाँ आपको वो समझता है वो आपको समझता है, तब तो एक दूसरे की बात मानेंगे, भाई ऐसा ना करो, नहीं करेगा। लेकिन अगर ऐसा है ही नहीं, तुम भी अपना काम चला रहे हो वो भी अपना काम चला रहा है, तुमको काहे तकलीफ हो रही? तकलीफ तभी होती है जब उधर अगला खुद से अपना सब इंजॉयमेंट कर रहा है, हर किसी के साथ जहाँ मर्जी वहाँ, और तुम्हें रोना बैठ के, तो प्रॉब्लम वही है, ठीक है। तो सिंपल सी बात यही समझ लीजिए लास्ट में कि हर चीज़ हर क्षण बदल रहा है। तो जो लोग काफ़ी डिप्रेशन में, टेंशन में आजकल की बात घूम रहे हैं, वो इसको छोड़ दें बिल्कुल भी। ये मान लें कि दुनिया चेंज हो रही, हर क्षण हो रही, हर समय हो रही। अगर आप चेंज नहीं होगे तो बर्बाद हो जाओगे बस। आपको पता है पहले कीपैड फोन आते थे, मेरे पास कीपैड फोन है, देखिए आज ये बर्बाद हो गया, आज ये बर्बाद हो गया। एक दिन इसके भी वक्त थे, एक दिन इसके भी वक्त थे कि नहीं बताओ, कितने चलते थे ये कानों के नीचे नीचे पड़े पड़े ना, सुबह हो जाती थी प्रेमी प्रेमियों के यही फोन, है ना, समझ रहे हो ना, याद आया कुछ? ये वो सैमसंग नोकिया के फोन है। सिस्टम बदल गया, टेक्नोलॉजी बदल गई, ये आ गया, अब इसी में सब देखता दिखाता है, ये बर्बाद हो गए। क्यों? क्योंकि ये वक्त के साथ पीछे छूट गए। तो वैसे ही वक्त बदल रहा है, वक्त के साथ साथ खुद को बदलो, लोग बदल रहे हैं, आप भी बदलो, वरना वहीं खड़े रहोगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगा। बस सिंपल में लास्ट यही। बहुत बहुत thank you. ये बताना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हम जिनको पढ़ाते हैं अगर वो टेंशन में पड़े हैं, उनके दिमाग में कुछ और उफल रहा है, तो कैसे पढ़ेंगे, नहीं पढ़ पाते हैं। और मैंने सीखा है इसलिए आपको सिखा रहे हैं, है ना, सही बात है। तो कभी ना कभी ना सीखना चाहिए किसी और से भी। Thank you. वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, लेकिन लास्ट वाला पार्ट ही क्रॉप करके क्लिप बना के भी आप डाल सकते हो। अब हम किसी को कॉपीराइट नहीं देते, PVR Study का कोई भी वीडियो आप कोई भी कहीं भी कहीं भी पब्लिक कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, अच्छे वे में लेकिन।